Classical conditioning within the domain of behaviorism is one of the key factor in this area. Classical conditioning के अंदर जो बहुत बड़ा नाम या जिससे कि सारी की सारी स्कोप ऑफ वर्क का आगाज़ हुआ, उसमें पेवलोव का काम बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। इसमें जो चीज़ ऑब्ज़र्व की जाती है वो जब आगाज़ में सारी स्टडी में जो रिसर्च की गई उसमें ये देखा गया कि ये कौन से नेचुरल या न्यूट्रल फैक्टर्स हैं या रिस्पॉन्सेज हैं, उनको सर्टन स्टिमुलाई की मदद से किस तरह से हम वही फैक्टर्स को दोबारा से ऑब्जर्व कर सकते हैं और अचीव कर सकते हैं। सो, इसमें हम वो एसोसिएशन फैक्टर को हासिल करने की कोशिश करते हैं जो बज़ाहिर एक चीज़ और एक नेचुरल रिफ्लेक्स या न्यूट्रल रिफ्लेक्स के अंदर मौजूद नहीं होता उसका किसी दूसरी चीज़ के साथ। So learning by association, it can also be called like that. Natural reflex that occurs in response to a stimulus, कि ये भी देखा जाता है कि कुछ ऐसे स्टिमुलस एनवायरनमेंट में क्रिएट किए जाते हैं जिससे कि एक नेचुरल रिफ्लेक्स को जो कि उन स्टिमुलस के बगैर भी सर्टन कंडीशंस में हासिल किया जा रहा होता है, वही चीज़ उस स्टिमुलस को ऐड करने के बाद भी ऑब्जर्व की जाने लगती है। A naturally occurring stimulus is placed with a neutral stimulus, allowing the neutral stimulus to, in time, evoke a natural reflex. So as we have discussed that आप जब एक नेचुरल रिफ्लेक्स भी टेक प्लेस कर रहा है, वही चीज़ आपके इर्द गिर्द हैपनिंग में है, so you just introduced a neutral stimulus which is then associated in association with the natural reflex, they are combined and उसके अंदर इस तरह से अमल दखल अवामिल किए जाते हैं और उसके अंदर टाइम बेस्ड उसका इंटरेक्शन इस तरह से रखा जाता है, इतने फ्रीक्वेंटली किया जाता है कि वही वाला रिफ्लेक्स और वही वाला आपको एक नतीजा बिहेवियर में देखने को मिलता है। इसके अंदर हमारा रिस्पॉन्स कम्प्लीटली इनवॉलंटरी होता है। कोई भी लर्नर या कोई भी ट्रेनर जिसके साथ कि ये स्टडी की जा रही है, उसका एक नेचुरल रिफ्लेक्स जो है उसके इर्द गिर्द जब स्टिमुलाई इस तरह से एसोसिएट कर दिए जाते हैं तो उसका रिस्पॉन्स कम्प्लीटली इनवॉलेंट्री हो सकता है। इस तरह का काम जब इंट्रोडक्शन हुई और इसके अंदर सर्टन जो रिसर्च के अंदर स्कोप आज की दुनिया में भी मौजूद है, उसमें बहुत सारे ऐसे स्टिमुलस को ऐड किया जाता है जो कि सर्टन किस्म के फोबियाज, सर्टन किस्म की रिएक्शंस एंड मेंटल जो कंडीशंस हैं उसके अंदर भी इनका अमल दखल लेटर वर्क में आकर किया जाने लगा। और बहुत से ऐसे बच्चों के अंदर बिहेवियर जो कि असातिज़ा लेके आना चाहते हैं और जिसमें कि लेटर जो वर्क था जिसके अंदर कंडीशनिंग की दूसरी टाइप्स आ गई जिसमें री भी थी, पनिशमेंट भी थी, रिवॉर्ड सिस्टम भी था, मोटिवेशनल फैक्टर्स भी आने लगे, उनके साथ भी इसको एसोसिएट किया जाने लगा। सो, इसमें हमें ये याद रखना चाहिए कि जब आगाज़ में ये इंट्रोड्यूस किया गया तो इस तरह की कंडीशनिंग में हम जो लर्नर का रिस्पांस था वो कम्प्लीटली इनवॉलेंट्री था और उसमें जो एक ऑलरेडी नेचुरल एनवायरनमेंट में जो रिस्पांस हो रहा है उसी का दोबारा से रेपिटेशन या उसी को एक सर्टन स्टिमुलस की मदद से वही चीज़ दोबारा से ऑब्जर्व की जाने लगी। पैवलव ने जब ये उन्नीसवीं सदी में जब ये इंट्रोड्यूस करवाया, सो उसने ये अपना ये जो कॉन्सेप्ट था ये उसकी स्टडी जो कि एक सर्टन डाइजेस्टिव रिसर्च वो कर रहा था उसके दौरान में एक एक इत्तफाकी तौर पे उसके सामने कुछ ऐसे अवामिल आए जिसकी मदद से कि उसको सर्टन फर्दर वर्क में उसका इंटरेस्ट डेवलप उसका हुआ और उसने ही introduced and he came up with this kind of theory. So in his digestive study, what Pavlov was doing, that he was working with this particular species and type of dogs, जिसका कि वो डाइजेस्टिव सिस्टम को ऑब्जर्व कर रहा था और उसने देखा कि डॉग्स यूज टू um, uh, उनका जो सलाइवा था वो सेलिवेटेड वो करते थे जब भी कोई लैब के अंदर सर्टन इस तरह के वाइट कोट्स में पहने हुए अटेंडेंट्स जिनका काम कि उनको फूड देना था when they used to come और उससे उनकी सेलिवेशन या उनका सलाइवा बरामद होना शुरू हो जाता था। So he observed that even without, eventually, without the, what he did, that he, they used to bring the food earlier, लेकिन उसने इवेंचुअली ये करना शुरू किया कि even without the food being brought to the dogs, उसने ये देखा कि वही वाली कंडीशंस दोबारा से उनमें आने लगी। This kind of change, this kind of you know observation जो कि उसने इब्तदा में नोट की कि whenever there were attendants dog started to salivate, उसके अंदर से ही उसने दूसरी रिसर्च के लिए काम शुरू किया। So this observation, initial observation led to the very important other work which is in the behaviorism under this category of classical conditioning.